आज हम बात करने वाले हैं kidney stone की प्रॉब्लम को। यदि आपको kidney stone की प्रॉब्लम है, स्टोन की प्रॉब्लम है, तो आपको खाने में क्या यूज़ नहीं करना चाहिए, तो आज हम इसी किडनी स्टोन के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Prakash shakya और आप देख रहे हैं Dr. smart health care. यदि आपको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है तो आपको प्रोटीन बहुत कम मात्रा में लेना चाहिए, आपको दूध बहुत कम मात्रा में लेना चाहिए, दूध से बनी चीज़ें जैसे Dahi, paneer, ये सभी कम मात्रा में लेने चाहिए। आपको दालें बहुत कम मात्रा में लेनी चाहिए, मटर बहुत कम मात्रा में लेने चाहिए, आपको Pista, badam और आपको काजू भी बहुत कम मात्रा में लेने चाहिए, इनमें भी बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। आपको mungfali जो होती है उनको भी बहुत कम मात्रा में लेने चाहिए। आपको soyabean आपको कम मात्रा में लेनी चाहिए। ankurit anaj जो होते हैं वो भी बहुत कम मात्रा में लेने चाहिए। और यदि आप non-veg लेते हैं तो आपको Maas कम मात्रा में लेनी चाहिए, meat chicken कम मात्रा में लेनी चाहिए। यदि आप खाने में अंडे का यूज़ करते हैं तो उसके जो पीला भाग होता है उसको निकाल कर ही उसका यूज़ करें। यदि खाने में आप बहुत ज़्यादा sodium का यूज़ करते हैं तो वह भी आपके खाने के लिए, स्टोन के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है। जैसे junk food हुआ, पैकिंग वाला खाना हुआ, namak का ज़्यादा यूज़ करते हैं तो namak का भी कम यूज़ कर सकते हैं आप। जिन खाने की चीज़ों में oxalate की अधिक मात्रा होती है वह भी आपकी किडनी स्टोन की प्रॉब्लम को बढ़ा सकती है, इसलिए आप जो oxalate वाली चीज़ें होती हैं वो भी कम खाएं। जैसे Palak हुआ और जो sabut anaaj होते हैं उनमें भी oxalate की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है, तो वह भी आप कम मात्रा में लें। यदि आप Vitamin C का अधिक यूज़ करते हैं तो वह भी आप धीरे धीरे कम कर दें, उसका भी यूज़ करना, खाने में कम यूज़ लें, क्योंकि जो Vitamin C होता है उनमें भी जो किडनी स्टोन की मात्रा होती है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। cold drink का कम यूज़ करना चाहिए। जिन मरीज़ों को किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है उनको cold drink का कम यूज़ करना चाहिए। वैसे तो पानी बहुत अधिक मात्रा में लेना चाहिए, किडनी स्टोन वाले मरीज़ों को भी पानी अधिक मात्रा में लेना चाहिए। वैसे नॉर्मल मरीज़ लोग जो होते हैं ना, जिनको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम नहीं है, वो भी अधिक मात्रा में पिएँ तो उनको भी किडनी स्टोन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। क्योंकि जो cold drink होता है ना, उसमें phosphoric acid होता है जो किडनी स्टोन के चांसेस को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो इस तरह से आप इन सभी चीज़ों को ना लेकर आपकी जो किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा कम कर सकते हैं। यदि आपको लग रहा है कि किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है या हो सकती है किडनी स्टोन की प्रॉब्लम, तो आप किसी Urologist डॉक्टर को दिखाएं, वह आपके लिए क्लियर कर देगा, या फिर कुछ टेस्ट भी करा सकते हैं, या ultrasound के द्वारा आ, उसमें पता चल जाएगा कि आपको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है कि नहीं है, कितने एम एम की है, सभी क्लियर हो जाता है उसमें। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लो, और लोगों को भी पता चल सके कि किडनी स्टोन में क्या नहीं खाना चाहिए। आपका दिन मंगलमय हो, आप सदा खुश रहें, सदा स्वस्थ रहें। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को लाइक कर लीजिए, और यदि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से संबंधित वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें। Thank you very much.